अभी हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि जो यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध चल रहा है, इसमें दुनिया का सबसे बड़ा विमान एंटोनोव दो सौ पच्चीस मीरिया नष्ट हो गया है। समझ रहे हैं आप लोग? तो चलिए इस विमान के बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और वैसे भी आपको इस विमान के बारे में मालूम होना चाहिए, जनरल नॉलेज का एक क्वेश्चन बन सकता है और आप अगर किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें पूछा जा सकता है आराम से। एक बार आप लोग रूस को और यूक्रेन को देख लीजिए। आप सभी जानते हैं कि इन दोनों के बीच युद्ध चल रहा है। तो ये देखिए एशिया में हमारा प्यारा भारत है और यहाँ ऊपर आप लोग जाएंगे तो आपको रूस देखने को मिलेगा और यहीं आपको क्या देखने को मिलेगा, यूक्रेन देखने को मिलेगा। इन दोनों के बीच युद्ध चल रहा है और इसमें आप देखिए जान माल की हानि काफी हो रही है। और अभी आप देखिए कि कोई इसका रिजल्ट भी नहीं निकला हुआ है, शांति की कोई बात भी नहीं आ रही है कि इस युद्ध को रोका जा सके या रोके ये युद्ध। ठीक है, अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालूम है कि कोई समाधान नहीं निकल रहा है। रूस की सेना तेजी से यूक्रेन की राजधानी कीव पर कीव पर हमला करती जा रही है और यूक्रेन सेना भी पीछे हटने का नाम नहीं ले रही है और जमकर आप देखेंगे तो रूस का सामना कर रही है। लेकिन फिर भी आप देखिए यूक्रेन के लिए यह बहुत मुश्किल दौर चल रहा है, क्योंकि रूस आप जानते हैं कि शक्तिशाली देश है, लेकिन यही है देखिए, और इसीलिए आप देखिए इसका मालूम नहीं कि इस युद्ध का क्या रिजल्ट निकलेगा। लेकिन आप देखिए कि जब भी इस युद्ध का युद्ध की जब भी चर्चा होगी इतिहास में तो यूक्रेन की बात जरूर उठेगी कि आप देखिए एक तरफ था अफगानिस्तान कि अब जो आप देखिए आतंकी संगठन थे वहां के तालिबान, उसने आप देखिए कि अफगानी सेना ने किस तरह से हथियार डाल दिए थे, वहां के जो राष्ट्र के प्रमुख थे वो देश छोड़कर भाग गए थे। और वहीं यूक्रेन देखिए आपको कि यूक्रेन के राष्ट्रपति वहां लड़ रहे हैं और आप देखिए कि अपनी सेना के साथ अपने देश के लोगों के साथ खड़े हुए हैं। यही सबसे बड़ी बात होती है, समझ रहे हैं आप लोग। और एक आप लोगों ने एक बड़ा कोर्स पढ़ा होगा, स्टेटस एक तरह से आप मोटिवेशनल आप लोग जो भी कहिए, कहते हैं कि वो जीत निश्चित हो तो कोई भी अर्जुन बन सकता है। समझ रहे हैं आप लोग? तो यही हाल कि मतलब जीत अगर आपके हाथ में है, अगर आपको मालूम है कि इसमें जीत सकते हैं तो आप आराम से लड़ सकते हैं, लेकिन हार अगर निश्चित हो फिर भी लड़ते रहना एक बहुत बड़ी बात होती है। वही यूक्रेन की मदद के लिए यूरोपीय संघ से हथियार भेजने का फैसला लिया है। और इसी बीच एक दुर्भाग्यपूर्ण खबर ये भी आ रही कि रूसी हमले से दुनिया का सबसे बड़ा विमान एंटोनोव दो सौ पच्चीस मेरिया नष्ट हो गया है। और ये जानकारी यूक्रेन के राज्य रक्षा समूह ओकरो ओक्रोबोरो प्रोम ने टेलीग्राम पर दी है और सैटेलाइट से प्राप्त तस्वीरों से इसकी पुष्टि भी हो चुकी है। तो इसे आप लोग देख भी रहे होंगे, अपनी स्क्रीन पर आपको दिखाई भी दे रहा होगा।
एंटोनोव डिजाइन ब्यूरो द्वारा डिजाइन किया गया था। ए एन दो सौ पच्चीस मारिया अब तक का सबसे लंबा और सबसे भारी हवाई जहाज था और इसमें किसी भी विमान की तुलना में सबसे बड़ा पंख भी लगा था और अपने आप में ये विमान दुनिया के लिए अद्वितीय था। इसे मरिया नाम दिया गया था और जिसका यूक्रेनी भाषा में अर्थ था सपना। और इस विमान का निर्माण अस्सी के दशक में रूस के एक स्पेस क्राफ्ट को लॉन्च पैड तक ले जाने के लिए किया गया था और उन्नीस सौ अट्ठासी में इसने अपनी पहली उड़ान भरी थी और अपने कई सोवियत सैन्य मिशनों को सफलतापूर्वक पूरा करने के बाद करीब आठ सालों तक इसमें कोई काम नहीं लिया था। और दरअसल दरअसल सोवियत संघ के विघटन के बाद इसे बहुत दिनों तक उड़ाया भी नहीं गया था। और, और सोवियत संघ के विघटन की बात हो तो आप सभी जानते हैं कि यूक्रेन पहले सोवियत संघ का हिस्सा हुआ करता था। उन्नीस सौ इक्यानवे में आप सभी जानते हैं कि सोवियत संघ का विघटन हो गया। और इसके बाद आप देखेंगे वाणिज्यिक संचालन में बड़े आकार के पेलोड ले जाने के मकसद से एंटोनोव एयरलाइंस द्वारा इसके नवीकरण नवीनीकरण का काम शुरू किया गया था। और बाद इसके बनावट की करें तो यह plane सात मंजिला था और जिसमें आप देखेंगे बत्तीस टायर होने के साथ साथ छह इंजन लगे हुए थे। हर इंजन से इसे दो दो सौ उनतीस दशमलव पाँच किलो न्यूटन की ताकत देता था और विमान को उड़ाने के लिए छह क्रू की जरूरत होती थी। यह विमान एक बार में आप देखिए चार हजार किलोमीटर तक की यात्रा कर सकता था। साथ ही ये plane बिना रिफ्यूलिंग के अठारह घंटे तक बिना रुके उड़ान भी भर सकता था। एक बार ये एक बार में करीब छह सौ चालीस टन सामान ले जा सकता था और चौरासी मीटर लंबा यह विमान तीन सौ पचास टन सामान को आठ सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अपने गंतव्य तक पहुंच सकता था। और याद रहे कि दुनिया का अकेला ऐसा प्लान, प्लान, plane था और जिसमें विंग विंग एयर बोइंग सात सौ सैंतालीस plane के plane के विंग एयर एरिया से तकरीबन दो गुना था। और वर्तमान में इसका संचालन यूक्रेन और के एंटोनोव एयरलाइंस के पास था। कोविड नाइन्टीन के दौरान इस विमान की बहुत अधिक मांग हो गई थी और बहरहाल अब यूक्रेन की राजधानी कीव के पास मौजूद एक एयरफील्ड में खड़ा दुनिया का ये सबसे बड़ा विमान युद्ध की बलि चढ़ चुका है। यूक्रेन ने कहा है कि वो इस विमान को फिर से बनाएगा और जिसमें लगभग आप देखें पांच साल का वक्त और तीन बिलियन डॉलर्स यानी कि आप देखेंगे तो बाईस हजार छह सौ सत्तर करोड़ रुपए लगेंगे। और आप समझ सकते हैं कि इस युद्ध से दुनिया को और you U S A को और आप देखिए सभी देशों को, लगभग यूक्रेन को भारी मात्रा में और यू आप देखिए रूस को बहुत बड़ी मात्रा में इससे हानि उठानी पड़ रही है। पैसे की आप देख लीजिए, अर्थव्यवस्था की देख लीजिए या लोगों की देख लीजिए, जो भी माल इस तरह का आप समझ सकते हैं कि एक बार में अगर इतना बड़ा विमान अगर नष्ट हो सकता है तो आप समझ सकते हैं कि इतना नुकसान हुआ होगा दोनों देशों को। और आप देखिए कि हम लोग जो कच्चा तेल खरीदते हैं उसके भी दाम बढ़ते जा रहे हैं और उसका प्रभाव भी बहुत जल्दी आपको मार्केट में दिखने लगेगा। पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते हुए दिखाई देंगे।
फिलहाल हम लोग तो सभी यही सोचते हैं कि ये युद्ध किसी भी कारण से रुक जाए शांतिपूर्ण तरीके से। अब आप देखिए, ऐसा भी माना जा रहा है कई विद्वानों का कि ये तीसरे वर्ल्ड वार की तरफ, तीसरे विश्व युद्ध की तरफ भी ले जा सकता है। समझ रहे हैं?